Hello everyone, a very happy new year and a very warm welcome to BYJU'S Government Exam Prep. This Day In History की ये जो सीरीज़ है इसमें आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम 3 जनवरी के इतिहास के बारे में चर्चा करेंगे। आज की डेट है 3 जनवरी 2021, तो इसी के संबंध में हम 3 जनवरी में इतिहास में कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई है उनके बारे में चर्चा करेंगे। ये जो घटनाएं हैं ये आपके लिए SSC, DPC, banking और इसी तरीके के जो दूसरे government exam हैं उनमें कुछ जीके के क्वेश्चंस की तरह पूछी जा सकती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हिस्ट्री ऑफ 3 जनवरी, 3 जनवरी का जो इतिहास है उसकी हम जो सबसे पहली घटना की चर्चा करेंगे वो है सावित्रीबाई फूले से संबंधित। तो 1831 अर्थात 1831 में देश की जो पहली भारतीय महिला शिक्षिका है सावित्रीबाई फूले, उनका जन्म हुआ था। In 1831 birth of Savitribai Phule, the first Indian female teacher of the country. तो आपको ध्यान रखना है सावित्रीबाई फूले जो थी वो भारत की पहली भारतीय महिला शिक्षिका थी। तो अगर हम यहाँ पर सावित्रीबाई फूले के बारे में बात करें तो इनका जन्म हुआ था 3 जनवरी 1831 को। कहाँ हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था नायगांव में। नायगांव जो है वो जो ब्रिटिश भारत का समय था उस समय महाराष्ट्र में स्थित था और अब ये जो स्थान है ये सतारा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और इसके अलावा अगर इनकी मृत्यु देखें तो इनकी मृत्यु हुई थी 10 मार्च 1897 में और इनकी मृत्यु हुई थी पुणे में। पुणे कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। अगर हम इनके पति के बारे में बात करें तो इनके पति थे ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फूले का नाम आपने सुना होगा। तो ज्योतिबा फूले की पत्नी थी सावित्रीबाई फूले। ज्योतिबा फूले जो थे उन्होंने महिलाओं और विधवाओं के कल्याण के लिए कार्य किया था। इसके साथ ही इन्होंने जो वुमेन्स हैं उनकी कंडीशन को सुधारने के लिए और वुमेन्स एजुकेशन के लिए ज्योतिबा फूले ने कार्य किया था। ज्योतिबा फूले ने 1848 में वुमेन्स की जो कंडीशन है उसको सुधारने के लिए वुमेन्स के लिए एक स्कूल खोला था और इस तरीके से वुमेन्स के लिए कार्य करने वाला ये देश का पहला विद्यालय बना था। तो आपको ध्यान रखना है ज्योतिबा फूले ने महिलाओं के लिए विद्यालय की स्थापना की थी। लेकिन जब ये विद्यालय की स्थापना की गई थी ज्योतिबा फूले के द्वारा तो लड़कियों को पढ़ाने के लिए कोई योग्य अध्यापिका जो है उन्हें नहीं मिली। तो उनके द्वारा क्या किया गया कि इस कार्य के लिए अपनी जो पत्नी थी सावित्री फूले उनको योग्य बनाया। तो ज्योतिबा फूले ने सावित्रीबाई फूले को एक अध्यापिका के रूप में योग्य बनाया। शादी से पहले तक सावित्रीबाई जो है वो पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन उनके जो पति थे ज्योतिबा फूले उन्होंने उन्हें घर में ही पढ़ाया और उन्हें 2 साल का जो टीचर प्रशिक्षण कार्यक्रम होता है उसमें हिस्सा लिया था सावित्रीबाई फूले ने। जो पहला संस्थान था वो अहमदनगर में था। यहाँ पर एक अमेरिकी मिशनरी सिंथिया द्वारा संचालित ये संस्थान था जिसमें इन्होंने टीचर प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लिया और दूसरा कोर्स इन्होंने पुणे के एक नॉर्मल स्कूल में किया था। अगर हम सावित्रीबाई की कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियों के बारे में बात करें तो एक तो ये कि सावित्रीबाई जो है वो देश की पहली भारतीय महिला शिक्षक और प्राध्यापिका माना जाता है उन्हें।
अर्थात she is considered to be the first Indian women teacher and principal. इसके अलावा वर्ष 2018 में जो सावित्रीबाई फूले हैं उनकी जीवनी पर एक फिल्म भी बनाई गई थी। ये फिल्म बनाई गई थी कन्नड़ में। तो ध्यान रखना है 2018 में सावित्रीबाई फूले की जीवनी पर एक फिल्म बनाई गई थी। और इसके अलावा 1998 में इंडिया पोस्ट जो है उन्होंने इनके सम्मान में एक डाक टिकट भी जारी किया था। इसके अलावा वर्ष 2015 में इनके सम्मान में क्या किया गया कि जो पुणे विश्वविद्यालय है, जो पुणे यूनिवर्सिटी है, उसका नाम बदलकर सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी कर दिया गया था। तो इनके सम्मान में ये किया गया था। इसके अलावा सावित्रीबाई जो है उन्होंने अपने पति के साथ मिलकर कुल 18 स्कूल खोले थे। She has started 18 schools with her husband. इन दोनों लोगों ने मिलकर बाल हत्या प्रतिबंधक गृह नामक एक केयर सेंटर भी खोला था और इसमें बलात्कार से पीड़ित जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको बच्चों को जन्म देने और उनके बच्चों को पालने की सुविधा दी जाती थी। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा उन्होंने महिला के जो अधिकार हैं, जो वुमेन राइट्स हैं, उनसे संबंधित जो इश्यूज थे उसके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए महिला सेवा मंडल की भी स्थापना की थी। और उन्होंने बाल विवाह के खिलाफ भी अभियान चलाया था और विधवा पुनर्विवाह जो है उसकी भी वकालत की थी। Now let's move on to next point, history of third January. 3 जनवरी के इतिहास में अगला पॉइंट है मुंशी नवल किशोर से संबंधित। तो मुंशी नवल किशोर जो है उनका आज के दिन उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में 1836 में जन्म हुआ था। He was born in 1836 at Aligarh, Uttar Pradesh. Munshi Naval Kishore कौन है? He was the founder of Asia's one of the oldest printing press, अर्थात एशिया के इतिहास की जो सबसे पुराने प्रिंटिंग प्रेस है उसमें से एक के संस्थापक थे मुंशी नवल किशोर। और इनके प्रिंटिंग प्रेस में जो पुस्तकें छपी है ये कई अंतर्राष्ट्रीय जो पुस्तकालय हैं, कई इंटरनेशनल जो लाइब्रेरीज है उनमें मिलती है। अगर हम मुंशी नवल किशोर के बारे में बात करें तो इनको अपनी लेखनी के लिए जाना जाता था और ये बहुआयामी व्यक्तित्व वाले और बहुआयामी प्रतिभा के धनी थे। इनको बचपन से ही जो समाचार पत्र है और जो व्यापार होता है उसमें रुचि थी। इन्होंने हमेशा से मानव मूल्यों का सम्मान किया, ह्यूमन वैल्यूज जो होती है उसका इन्होंने सम्मान किया था। और आज़ादी के पहले के जो लेखक थे उनके लिए ये एक रोल मॉडल थे। इन्होंने आज़ादी के पहले का जो उत्तर प्रदेश था उसके लेखकों को एक नई पहचान दी थी। और मुंशी नवल किशोर जो है वो अंग्रेजी शासन के समय जो भारत के उद्यमी, पत्रकार और एक साहित्यकार थे, ये जो अपने लेखन है उनके लिए आज के जो लेखक है उनमें भी सम्मानित है। अगर हम मुंशी नवल किशोर के बारे में बात करें तो हमने यहाँ पर देखा कि इनका जन्म हुआ था 3 जनवरी 1836 को। इनका जन्म कहाँ हुआ था? अलीगढ़ में। अलीगढ़ में एक स्थान है सासनी, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था और ये एक ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। इनकी जो रुचि है वो बचपन से ही पत्रकारिता और व्यापार में थी और जो उनका छात्र जीवन था तब से ही ये पत्रकारिता में रुचि लेते थे और इनके द्वारा जो उर्दू अखबार है उनमें लिखा जाता था।
इसके बाद में 1854 में ये लाहौर चले गए थे और लाहौर जाकर कोहिनूर नाम का एक अखबार था, उसमें इन्होंने नौकरी की थी। कोहिनूर के जो संस्थापक थे मुंशी हरसुख राय, उनके साथ में काम करने के लिए जो पंडित नवल किशोर है वो पंडित नवल किशोर से मुंशी नवल किशोर हो गए थे और यहाँ वो अखबार और छापेखाने के जो कारोबार है उसको उनके द्वारा समझा गया। इसके बाद में 1856 में ये आगरा लौट गए और यहाँ पर लौटकर इन्होंने एक साप्ताहिक अखबार साफिरे आगरा शुरू किया था। इसके बाद में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ जो गदर शुरू हुआ था, तो ऐसे में जो छोटे अखबार थे, जो स्मॉल न्यूज़पेपर्स थे, उनका जिंदा रहना संभव नहीं था। तो रेलवे रोड स्थित भारत प्रकाशन के मालिक और डीएम कॉलेज के हिंदी विभाग से सेवानिवृत्त डॉक्टर रमेश चंद्र शर्मा का ये कहना है कि 1857 की जो क्रांति थी उसको अंग्रेजों ने कुचल दिया था और तमाम धार्मिक ग्रंथ और अन्य जो पुस्तकें हैं वो उस समय नष्ट हो गई थी। तो एक पत्रकार होने के नाते मुंशी नवल किशोर जो है उन्होंने भारतीयों का जो आंतरिक पीड़ा है उसका एहसास हुआ और ऐसे में आगरा से वो अपना जो काम है उसे समेटकर लखनऊ पहुंच गए और भारत की सांस्कृतिक विरासत जो है उसको किताबों में समेटने का उन्होंने प्रण लिया और उन्होंने सबसे पहले अखबार अवध की शुरुआत करी। इसके अलावा 23 नवंबर 1958 को नवल किशोर प्रेस की स्थापना की गई थी। ये जो प्रेस है इसने हर भाषा के लेखकों की जो किताबें हैं उसे छापा और बाद में ये जो प्रेस है ये हजरतगंज में स्थापित की गई थी। इसमें प्राचीन, ऐतिहासिक और धार्मिक किताबों जो है उसको हिंदू और उर्दू में प्रकाशित किया गया था। आपको ध्यान रखना है हिंदू और उर्दू दोनों भाषाओं में इसे प्रकाशित किया था और उनकी जो प्रेस थी उसमें छपी स्त्री सुबोधनी, रामायण, सूरसागर समेत कई ऐसी तमाम किताबें थी जो हम आज भी देखते हैं। इसके अलावा कुरान और हदीस जैसी जो किताबें हैं वो कई अहम इस्लामी किताबें भी इस प्रेस के द्वारा छापी गई थी। साथ ही में ये कहा जाता है कि जो मुंशी नवल किशोर थे उन्होंने पहली बार जो कुरान होती है, जो कि एक इस्लामी किताब है, उसे कई अलग-अलग भाषाओं में छापना शुरू किया था और मुस्लिम देशों से हिंदुस्तान आने वाले जो बड़े-बड़े लोग थे वो मुंशी जी के दीवाने थे। इसके अलावा 19 फरवरी 1895 में मुंशी नवल किशोर की मृत्यु हो गई थी। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि पूरी दुनिया के जो बड़े-बड़े पुस्तकालय हैं वहां पर ये जो नवल किशोर प्रेस है वहां की पुस्तकें मिलती है। इसके अलावा जापान में मुंशी नवल किशोर के नाम का एक पुस्तकालय है और इसके साथ ही जर्मनी में जो हाइडलबर्ग है और इसके अलावा अमेरिका का जो हार्वर्ड विश्वविद्यालय है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, उसमें भी उनकी जो प्रकाशित सामग्री है उसके लिए विशेष कक्ष है, अलग से रूम है नवल किशोर प्रेस के द्वारा जो प्रकाशित किताबें की गई उनके लिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Let's move on to next point for history of third January. तीन जनवरी के इतिहास का अगला पॉइंट है शांति निकेतन से संबंधित। तो हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन में पौष मेला का उद्घाटन किया था 1894 में आज के दिन, और इसके अलावा आज के दिन ही शांति निकेतन में ब्रह्मचर्य आश्रम का 1901 में उद्घाटन किया गया था। Rabindranath Tagore inaugurated the Poush Mela in 1894 at Shanti Niketan and the Brahmacharya Ashram in Shanti Niketan opened in 1901। तो ये आश्रम कब बना, ब्रह्मचर्य आश्रम कब बना और इसके अलावा पौष्य मेला कब बना, ये आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके लिए ये जानना इंपॉर्टेंट है कि शांति निकेतन क्या है और इसका संबंध जो है वो किस महापुरुष से है, किस ग्रेट पर्सनैलिटी से है। तो शांति निकेतन का संबंध आपने यहाँ पर देख लिया कि इनका संबंध रविंद्रनाथ टैगोर से है। शांति निकेतन जो है वो एक छोटा शहर है जो अपनी नायाब प्राकृतिक, बौद्धिक और जो सांस्कृतिक विरासत है उसके लिए जाना जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर के साथ जुड़ने के कारण ये जो एक स्थल है ये एक पर्यटन स्थल बन गया है। ये पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले में बोलपुर के पास में स्थित है। तो आपको ध्यान रखना है ये कहाँ पर स्थित है, ये बीरभूम जिले में स्थित है जो कि पश्चिम बंगाल अर्थात वेस्ट बंगाल में है। और ये रविंद्रनाथ टैगोर का जो सीखने के स्थान का एक सपना था उसे साकार करता है। ये कोलकाता से लगभग 180 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर भारत की जो पुरानी आश्रम शिक्षा की पद्धति है उसके अनुसार शिक्षा दी जाती है और यहाँ किसी पेड़ के नीचे जमीन पर बैठकर छात्रों को पढ़ते हुए देखा जा सकता है। शांति निकेतन जो है उसका अर्थ होता है शांति से भरा हुआ घर, और इसके आसपास की जो प्राकृतिक छटा है वो देखते ही बनती है। देश दुनिया के जो पर्यटक है वो इस जगह घूमने के लिए आते हैं। अगर हम शांति निकेतन के इतिहास के बारे में बात करें, if we talk about history of Shanti Niketan, तो शांति निकेतन की स्थापना की थी महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने। ध्यान रखना है इसकी स्थापना की गई थी महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर के पिता थे। और इसके बाद में उनके जो पुत्र थे महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर के, रविंद्रनाथ टैगोर, उनके द्वारा शांति निकेतन का विस्तार किया गया था। ये जो शांति निकेतन है इसे पहले भूबडंगा कहा जाता था और इसका जो मालिकाना हक था वो जमींदार सिन्हा परिवार के पास में था। 1862 में महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने बीरभूमि के पास में एक जो भूमि है उसमें रुचि दिखाई और उस समय वहां पर केवल एक इमारत थी और उस इमारत का नाम था शांति निकेतन। तो महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर जो है उन्होंने उस स्थान को पसंद किया और इसके रुपए एक के खिलाफ महर्षि के नाम पर एक टोकन मूल्य के रूप में पंजीकृत किया। उन्होंने अपने घर को शांति निकेतन, वो जो उस स्थान पर घर था एक शांति निकेतन, उसके नाम पर बाद में उन्होंने अपने घर का नाम शांति निकेतन रखा और उन्होंने 1863 में यहाँ एक आश्रम की स्थापना की। तो 1863 में शांति निकेतन में आश्रम की स्थापना की गई थी। इसके अलावा 1930 में जब रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, उसके बाद में इन्होंने यहाँ पर स्कूल का विस्तार किया और 1921 में जो स्कूल है उसका एक विश्वविद्यालय के रूप में इनके द्वारा विस्तार किया गया। हमने देखा कि 1913 में जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया था। तो उन्हें नोबेल पुरस्कार कौन से क्षेत्र में मिला था? तो उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था लिटरेचर अर्थात साहित्य के क्षेत्र में। गीतांजलि नाम की उनकी एक कृति थी, गीतांजलि नाम की उनकी एक रचना थी, उसके लिए मिला था। और ये पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। ये फर्स्ट इंडियन ही नहीं थे बल्कि ये फर्स्ट नॉन यूरोपियन थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था लिटरेचर के क्षेत्र में। इसके अलावा शांति निकेतन जो है उसमें 1921 में विश्व भारती विश्वविद्यालय जो है वो उसके रूप में आगे बढ़ा। तो आपको ध्यान रखना है शांति निकेतन बढ़ा था विश्व भारती विश्वविद्यालय के रूप में। और ये देश के जो सबसे क्रिएटिव माइंड्स हैं उसको अट्रैक्ट किया शांति निकेतन ने। रविंद्रनाथ ये चाहते थे कि उनके जो छात्र हैं वो स्कूल के औपचारिक सीखने के माहौल के बावजूद स्वतंत्र महसूस करें। तो ये जो विश्व भारती विश्वविद्यालय था इसने बहुत ही क्रिएटिव माइंड्स को अट्रैक्ट किया था। इसके अलावा अगर हम शांति निकेतन के दूसरे आकर्षक की बात करें तो विभिन्न विषयों की विभिन्न इमारतों को रविंद्रनाथ टैगोर ने स्वयं और विश्व भारती परिसर के जो अंदर डिजाइन है वो किया था। ये जो इमारतें हैं ये शांति निकेतन का मुख्य आकर्षण है। शांति निकेतन में एक कंकाली ताल जैसा पर्यटन स्थल है जो कि कोपी नदी के तट पर स्थित पवित्र शक्तिपीठों में से एक है। इसके अलावा यहाँ पर टैगोर का आश्रम है जिसे 1863 में उनके पिता महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने स्थापित किया था। इसके अलावा यहाँ पर एक अमर कुटीर है। स्थानीय स्तर पर बनाए गए जो हस्तशिल्प हैं उनको ये प्रदर्शित करता है, जिसमें चमड़े के मुद्रित बैग जो होते हैं और मुद्रित कपड़े जो हैं वो सभी इसमें शामिल है। रविंद्र भवन संग्रहालय ऐसी ऐतिहासिक जिज्ञासाओं के लिए एक सुखद स्थान है और ये जो रविंद्र भवन संग्रहालय है इसमें टैगोर को जो नोबेल पुरस्कार पदक मिला था वो भी यहाँ पर है। इसके अलावा यहाँ पर एक उपासना घर है। ये शांति निकेतन के सबसे आकर्षणजनक इमारतों में से एक है। जो उपासना घर है वो बेल्जियम ग्लास से बनी हुई है और उसे कांच मंदिर भी कहा जाता है, जो कि कांच की दीवारों से अपना नाम रखता है। इसके अलावा यहाँ पर डियर पार्क है। डियर पार्क जो है वो इस स्थान से लगभग तीन किलोमीटर दूर है, जो कि बल्लभपुर जंगल है। वन में प्राकृतिक रूप से हिरणों के बड़े परिवार को आश्रय मिला है और इसे अब हिरण पार्क के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पर सोना जहुरी एक पर्यटन स्थल है जो कि शांति निकेतन से 3.1 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो इस तरीके से आपने शांति निकेतन के बारे में इंफॉर्मेशन ली। Now let's move on to next point, history of third January. तीन जनवरी के इतिहास में अगला पॉइंट है कि आज के दिन देश का जो पहला मौसम विज्ञान रॉकेट था मेनका, उसका 1968 में प्रक्षेपण किया गया था। Launch of India's first meteorological rocket Menaka in 1968। तो आपको ध्यान रखना है भारत का जो पहला मौसम विज्ञान रॉकेट था, फर्स्ट मेट्रोलॉजिकल रॉकेट था, वो था मेनका। इसके अलावा अगर हम देखें कि भारत में रॉकेट मैन किसे कहा जाता है तो भारत में रॉकेट मैन बोला जाता है के सिवन को। K Sivan is popularly known as rocket man in India, ये आपको ध्यान रखना है। के सिवन जो है, he has served as director of Vikram Sarabhai Space Centre and Liquid Propulsion Centre. He was chief architect of Sitara. K Sivan जो है वो सितारा के चीफ आर्किटेक्चर थे। सितारा क्या है? तो सितारा जो है वो एक six D trajectory simulation software है और इसके ये चीफ आर्किटेक्ट थे। He has worked on design and development of ISRO's launch vehicle and has huge contribution toward end to end mission planning, design and mission integration and analysis. अगर हम के सिवन के बारे में बात करें तो हाल ही में न्यूज में देखा गया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने, केंद्रीय सरकार ने इसरो के जो चेयरमैन हैं अभी के सिवन, उनका जो टर्म है उसे एक्सटेंड कर दिया है। तो आपको ध्यान रखना है रॉकेट मैन के सिवन को माना जाता है और अभी ये इसरो के चेयरमैन भी है और इनका जो टर्म है वो एक्सटेंड कर दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक साल के लिए। अभी इनका रिटायरमेंट होने वाला था जनवरी 14 2021 को, लेकिन अब इसे एक्सटेंड कर दिया है और अब इनका रिटायरमेंट होगा जनवरी 14 2022 को। तो एक साल के लिए इनका जो टर्म है उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। इनने इसरो को ज्वाइन किया था 1982 में और इसके बाद में ये इसरो जो कि स्पेस एजेंसी है उसके चेयरमैन बने थे 2018 में। तो ये आपको इनके बारे में ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो भारत के प्रसिद्ध वैज्ञानिक सतीश धवन का निधन 3 जनवरी 2002 में हुआ था। India's most famous scientist Satish Dhawan died on 3 January 2002। Satish Dhawan, Satish Dhawan का आपने नाम सुना होगा, अभी हमने देखा सतीश धवन स्पेस सेंटर है, तो उस स्पेस सेंटर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? सतीश धवन, जो कि एक फेमस रॉकेट साइंटिस्ट थे, उनके नाम पर, और उनका आज के दिन 2002 में निधन हो गया था। तो अगर हम सतीश धवन के बारे में बात करें तो Satish Dhawan was a brilliant space scientist who led Indian space program to extraordinary growth and spectacular achievement. अर्थात ये एक काफी ही ब्रिलियंट अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे, ये एक रॉकेट साइंटिस्ट थे और इन्हें जो इंडिया की साइंटिफिक कम्युनिटी है उन्हें father of experimental fluid dynamic research in India भी माना जाता है। और इसके साथ ही ये एक मोस्ट एमिनेंट रिसर्चर थे in the field of turbulence and boundary layers. अगर हम सतीश धवन के बारे में बात करें तो सतीश धवन जो है उन्होंने सक्सीड किया था विक्रम साराभाई को। विक्रम साराभाई के बारे में आपको पता होगा, विक्रम साराभाई जो है वो इंडियन स्पेस प्रोग्राम के फाउंडर थे और ये इसरो के चेयरमैन थे और इसके बाद में इन्हें सक्सीड किया था सतीश धवन ने। He was also the chairman of Space Commission and Secretary of Government of India in Department of State. इसके अलावा जो प्रोफेसर सतीश धवन थे वो हेड थे इंडियन स्पेस प्रोग्राम के और साथ ही इन्होंने अपना सब्सटेंशियल एफर्ट दिया है टुवर्ड बाउंड्री लेयर रिसर्च। इसके साथ ही ही credited for setting up the first supersonic wind tunnel in India at IISc. IISc में जो भारत की फर्स्ट सुपरसोनिक विंड टनल बनी थी उसको सेटअप करने के लिए इनको क्रेडिट दिया जाता है। इसके साथ ही प्रोफेसर सतीश धवन जो है ही carried out pioneer experiment in rural education, अर्थात रूरल एजुकेशन में इन्होंने कुछ पायनियर एक्सपेरिमेंट किए हैं। Remote sensing and satellite communication में इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए हैं। इसके साथ ही इनके जो एफर्ट्स थे that effort led to operational systems like INSAT. इनके जो एफर्ट्स थे उसके कारण ही इनसेट की शुरुआत हुई। इनसेट जो है वो एक टेली कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। इसके साथ ही इन्हीं के एफर्ट से आईआरएस बना। IRS the Indian remote sensing satellite है और इसके अलावा polar satellite launch vehicle that placed India in a league of space faring nations. इसके अलावा इनकी डेथ हमने यहाँ पर देखा 2002 में हुई थी और इनकी डेथ के बाद में जो इंडियन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर था श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में, उसका नाम इनके नाम पर प्रोफेसर सतीश धवन स्पेस सेंटर रख दिया गया। तो जो सतीश धवन स्पेस सेंटर है वो कहाँ पर है? श्रीहरिकोटा में। श्रीहरिकोटा कहाँ पर है? श्रीहरिकोटा है आंध्र प्रदेश में और ये एक इंडियन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर है। अब हम चलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस की तरफ। Now let's move on to practice questions, अर्थात अभ्यास प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, in the year 2018 in which language a film was made on the biography of Savitribai Phule? वर्ष 2018 में कौन सी भाषा में सावित्रीबाई फूले की जीवनी पर एक फिल्म बनाई गई थी? कन्नड़, तमिल, तेलुगु या हिंदी? अगला क्वेश्चन है, Shanti Niketan is a place related to which great man? Shanti Niketan किस महापुरुष से संबंधित स्थान है? रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, दयानंद सरस्वती या राजा राममोहन राय? नेक्स्ट है, Munshi Naval Kishore is related to which field? Munshi Naval Kishore किस क्षेत्र से संबंधित है? प्रेस से, डांस अर्थात नृत्य कला से, साइंस अर्थात विज्ञान से या मेडिकल अर्थात चिकित्सा के क्षेत्र से। अगला है, who is popularly known as rocket man in India? Bharat में रॉकेट मैन के नाम से किसे जाना जाता है? एपीजे अब्दुल कलाम को, के सिवन को, सतीश धवन को या विक्रम साराभाई को? अगला क्वेश्चन है, Satish Dhawan space centre is situated at. Satish Dhawan अंतरिक्ष केंद्र जो है वो कहाँ स्थित है? बैंगलोर, महेंद्रगिरी, अहमदाबाद या श्रीहरिकोटा? तो यहाँ पर हमारा आज का डिस्कशन खत्म होता है। ये जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए गए हैं इनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। Thank you so much for today's discussion. A very happy new year once again. Stay happy, stay safe. Thank you so much.